नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Samsung Galaxy M13 5G vs Nokia G21 का full depth comparison करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के last में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के dimension की दोनों फोन की length की बात करें तो दोनों फोन में same ही 6.48 inch की length मिलती है width की बात करें तो Galaxy M13 5G में 3.01 inch जबकी Nokia G21 में 2.99 inch की width मिलती है जोकी Galaxy M13 5G से कम है बात करें थिकनेस की तो Galaxy M13 5G में 0.35 inch जबकी Nokia G21 में 0.33 inch की thickness मिलती है अब बात करते हैं weight की तो Galaxy M13 5G में 195 grams जबकी Nokia G21 में 190 grams का weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy M13 5G में a LCD जबकी Nokia G21 में IPS LCD की display मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है बात करें display size की तो दोनों phone में same ही 6.5 inches मिलती है display resolution दोनों phone में same ही 720 by 1600 मिलता है screen to body ratio Galaxy M13 5G में 81.06 जबकी Nokia G21 में 81.65 प्रतिशत मिलता है बात करें पी-पी आइडेंसिटी की तो दोनों phone में same ही 270 pixel प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशताए की जो की mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो Galaxy M13 5G में 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और Nokia G21 की बात करें तो इसमें 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनु फोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो गैलक्सी M13 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Nokia G21 में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इन्फरमेशन देखते हैं। हाद्वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, Galaxy M13 5G में Mali G57 MC2 जबकि Nokia G21 में Mali G57 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो, Galaxy M13 5G में Mediatek Dimensity 700 MT6833 और Nokia G21 में Unisoc T606 मिलता है। बात करें RAM की तो दोनों फोन में सेम ही, दो वेरियेंट देखने को मिलता है, और दोनों फोन में सेम ही 4GB, 6GB की RAM मिलती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही, दो वेरियेंट देखने को मिलता है, और दोनों फोन में सेम ही 64GB, 128GB की storage मिलती है। expandable memory की बात करें तो, Galaxy M13 5G में up to 1TB जबकी Nokia G21 में up to 512GB है। operating system की बात करें तो, Galaxy M13 5G में Android V12 जबकी Nokia G21 में Android V11 देखने को मिलती है। battery, Galaxy M13 5G में 5000mAh जबकी Nokia G21 में 5050mAh देखने को मिलती है। अई अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो, Galaxy M13 5G में 3 colors जबकी Nokia G21 में 2 colors option मिलते हैं। सब information देखने के बाद बात करें price की तो, Galaxy M13 5G में 2 variant देखने को मिलते हैं। जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 13,999 रूपीज, 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,999 रूपीज में मिल जाता है। वही अगर बात करें Nokia G21 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं। जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 12,999 रूपीज, 6GB RAM 128GB storage के साथ 14,999 रूपीज में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Gons यानि की फायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy M13 5G में 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Nokia G21 की तो उसमें 6 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है। फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Nokia G21 आगे है। में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है। फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Galaxy M13 5G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme 9 Pro 5G है, दुसरा Xiaomi Redmi 10A है, तीसरा Oppo A16K है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Vivo Y2 1T है। और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना।